कुछ प्रोडक्ट्स ऐसे होते हैं जिन्हें कभी ट्राई नहीं करना चाहिए। मैंने एक PEEL OFF LIPSTAIN का वीडियो देखा था, मुझे कॉन्सेप्ट इंटरेस्टिंग लगा तो मैंने अमेज़न से दो सौ रुपए में वो खरीद लिया। जब मैंने इस ट्यूब की कैप खोली तो वो बाहर बहने लगा था और इसको क्लीन करना काफी मेसी था। फिर चालू हुआ मेरा असली स्ट्रगल इसको लगाने का। इसका फॉर्मूला एकदम फेविकॉल के जैसा था और इसको नीटली लगाना इम्पॉसिबल था।
Oh man.
काफी स्ट्रगल के बाद मैंने गिव अप कर दिया। इसे 10 से 15 मिनट अपने लिप्स पर रखना था तो मैं फैन से उसे सुखाने की कोशिश कर रही थी। एक बार वो कंप्लीटली ड्राई हो गया तब बारी आई इसे निकालने की। मुझे लगा था आराम से निकल जाएगा, but I was absolutely wrong. Although ये पूरा ड्राई था लेकिन फिर भी कंप्लीटली निकला नहीं था, कुछ पैचेस रह गए थे मेरे लिप्स में। मैंने सोचा फिंगर रब करके हटा देती हूँ, जिससे मेरी उंगलियां स्टेन हो गई थी और थोड़ा मेरे मुंह में भी चला गया था। मैंने गिव अप पूरी तरह से कर दिया था इस पॉइंट पे। मैंने सोचा टिश्यू से ही अब इसे हटाऊंगी। फाइनल रिजल्ट बहुत ज्यादा पैची था, बिल्कुल भी वर्थ it नहीं था। ये गया स्ट्रेट मेरे डस्टबिन में। Thank you for watching, don't forget to subscribe.